सो आगे बात करेंगे केपलर्स के तृतीय नियम के बारे में, Kepler's Third Law, जिसको हम बेसिकली जानते हैं। क्या जानते हैं भाई? किसी ग्रह के परिक्रमण काल का जो वर्ग होती है, यानी कि कक्षा में एक पूरा चक्कर लगाने में जो लगा टाइम है, ऐसा ले लें और यहाँ से इसको पूरा चक्कर लगाने में, ठीक है, लगा टाइम, उस दीर्घ वृत्त की अर्ध दीर्घ अक्ष के घन के समानुपाती होती है। ठीक है, जो बेसिकली हम मानते हैं किसी ग्रह के चारों ओर, सॉरी सूर्य के चारों ओर जो ग्रह हैं उनकी जो गति है उसको जो है दीर्घवृत्तीय गति मानकर हम इस चीज, इस इक्वेशन को निकालते हैं। सो इसका जो डेफिनेशन है कुछ इस प्रकार से हुआ, किसी ग्रह के परिक्रमण काल का वर्ग दीर्घवृत्त की अर्ध दीर्घ अक्ष, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, अर्ध दीर्घ अक्ष, आधी वाली दीर्घ अक्ष यानी कि ये वाली जो भाग है उसको दीर्घ अक्ष कहेंगे और ये वाली जो भाग आएगी वो लघु अक्ष कहलाएगी। उसके घन के समानुपाती यानी कि ये वाली जो भाग है उसको घन के समानुपाती होगी, ये कहा गया है। और ये जो नियम है वो बताता है कि जो ग्रह है सूर्य से जितना अधिक दूर होगा उसका जो टाइम है वो उतना ही अधिक लगेगा। मतलब जो ग्रह सूर्य से नज़दीक है उसको कम टाइम लगेगा उसका चक्कर लगाने में, परिक्रमण करने में। और कोई ग्रह, ये वाली ग्रह की बात करें, मान लीजिए ये वाली है पृथ्वी है, ये है मंगल है, तो मंगल ग्रह को पृथ्वी के सापेक्ष सूर्य की चक्कर लगाने में ज़्यादा टाइम लगेगा। ये वाली जो इक्वेशन, सॉरी ये वाली जो नियम है वो ये हमको ये बताती है। सो हम वो, हमने यहाँ पे देखा कि जो ग्रह है उसको, ग्रह की जो पाथ है उसको हमने दीर्घवृत्ति मानी है। तो दीर्घवृत्ति कक्ष में दो एक्सिस होती हैं, एक लघु एक्सिस और एक दीर्घ एक्सिस, सॉरी हाँ ठीक, सीनियर और सेमी माइनर और सेमी मेजर, दो एक्सिस यहाँ पे हैं। अब उन दोनों एक्सिस के लिए देखिए, जो सेमी मेजर एक्सिस है यानी कि उसको यदि हम ए माने तो ए इज इक्वल टू होती है L by one plus E square, और जो सेमी माइनर है एक्सिस उसको बी इक्वल बी माने तो बी इक्वल टू मिलेगी हमको A into root one minus E square, इसको इक्वेशन सेकेंड माने। सो अब देखिए इसको कुछ इस प्रकार से हल कीजिए, सरल कीजिए कि हमको बी की वैल्यू मिले। तो मान लीजिए यदि हम बी की वैल्यू यहाँ से निकालें तो बी इक्वल टू निकलेगा हमारे लिए, यहाँ पे हमने रख दी ए की वैल्यू, तो हमको ये इक्वेशन मिला। हम इसको सरल करेंगे तो इसका एक भाग कटेगा, ये वाला भाग बचेगा नीचे की ओर, ठीक है। इस प्रकार से B equal to L by one minus E square. But हमने जो पिछले इक्वेशंस देखी थी, फर्स्ट जो न्यूटन्स की फर्स्ट लॉ है, सॉरी केपलर्स की जो फर्स्ट लॉ है, उसमें हमने ये देखा है कि एल जो होती है नाभिलंब की जो लंबाई होती है वो G square by M G M के बराबर होती है, H square by G M के बराबर होती है, जो कि basically B square by A की वैल्यू होती है। तब ग्रह के परिता आवर्तकाल का हम इक्वेशन निकाल सकते हैं। हम इस आवर्तकाल निकालें टी इक्वल टू, तो दीर्घवृत्त का जो क्षेत्रफल है, मतलब जो दीर्घवृत्त है उसने जितना एरिया कवर किया है उसका त्रिज्यीय वेग के साथ अनुपात ही उस सूर्य से ग्रह के आवर्तकाल का इक्वेशन होगा। सो इसको देखिए, दीर्घवृत्त का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा भाई? दीर्घवृत्त है तो वृत्त, दीर्घवृत्त का क्षेत्रफल आता है पाई ए बी होती है भाई, तो ए की वैल्यू, ए और बी यहाँ पे दीर्घ अक्ष और लघु अक्ष हैं, अर्ध दीर्घ अक्ष अर्ध लघु अक्ष, तो इसको हमने लिया है। अब क्षेत्रीय वेग, क्षेत्रीय वेग जो एच है, एच बाई टू है, इसको हमने निकाला है जो केपलर्स की जो सेकंड लॉ है जिसमें हम निकाले हैं L by two M is equal to निकाले थे M R square omega by two M. तो यहाँ से हमने इसको सरल किया और निकाली omega R square by two, जो कि यहाँ पे ओमेगा आर स्क्वायर को हमने एच मानी थी, एच इक्वल टू टू, हमने यहाँ से इस चीज़ को निकाली है। So T is equal to two pi A B by H निकलेगी। फिर जैसे कि हमने इसकी जो डेफिनेशन है उसमें हमने बात की है कि टाइम का स्क्वायर, मतलब जो आवर्तकाल के एक स्क्वायर, तो हमने इसको आवर्तकाल का हमने स्क्वायर करके इसी फॉर्म को हमने चेंज कर दी तो हमको ये फॉर्म मिली। अब इसमें हमने क्या किया कि जो बी स्क्वायर है जिसकी इक्वेशन हमने यहाँ पे निकाली थी, ये वाली, सॉरी हाँ ये वाली, इन दोनों से इंटर रिलेट करके हमने बी स्क्वायर की वैल्यू निकाली। अब बी स्क्वायर की वैल्यू को हमने यहाँ पे रखा जो होती है A cube by G M, ठीक है। अब क्या करेंगे हम यहाँ से जो ये जो ए ये जो टर्म है, इतनी टर्म, ये जो टर्म है उसको हम जो है एक कांस्टेंट मानते हैं, इसको एक कांस्टेंट मानते हैं तो हमको T square is directly proportional to A cube इस प्रकार से मिलेगी, जो बताती है कि किसी ग्रह का जो परिक्रमण काल का वर्ग है उस ग्रह के अर्ध दीर्घ अक्ष के वर्ग क्यूब के समानुपाती होती है। और ये जो इक्वेशन है इसके थ्रू हम बता सकते हैं कि कौन सा ग्रह जो है सूर्य से कितनी दूरी पे है और कितने टाइम लेगा वो अपनी एक पूर्ण चक्र करने में। यही जो है इक्वेशन, ये जो इक्वेशन निकली है इसी को हम केपलर्स की तृतीय नियम के नाम से जानते हैं। और ये जो नियम है वो एक चीज़ और बताती है स्पेशली कि किसी भी चीज़ का जब हम कैलकुलेशन कर, जब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो सूर्य को स्थिर न माने, नहीं माननी है, क्योंकि जो सूर्य भी है वो अपनी गैलेक्सी के चारों ओर परिक्रमा करता रहता है। तब जो है एम के स्थान पे ये जो स्मॉल एम है, स्मॉल एम के स्थान पर सूर्य और ग्रह का जो समानित द्रव्यमान होती है, यानी कि जो म्यू होती है, म्यू इज इक्वल टू हो जाएगी capital M small M divide by small M plus capital M, ये लेना पड़ेगा, क्योंकि जो कैपिटल एम होती है वो बहुत बड़ी होती है स्मॉल एम के सापेक्ष। इसी प्रकार से जो म्यू होगी वो स्मॉल एम से बहुत छोटी, मतलब उसके लगभग उससे छोटी वैल्यू देगी। इस वजह से हम जो है सूर्य को स्थिर मानते हैं। हमने बेसिकली इस चीज़ को देखी है कि सामान्य द्रव्यमान की जो वैल्यू होती है वो सबसे छोटी जो द्रव्यमान लिए हैं, दो द्रव्यमान लेते हैं तो दो द्रव्यमान में से किसी एक सबसे जो छोटी द्रव्यमान उससे भी छोटी हमको क्वांटिटी मिलती है। तो इसी प्रकार से हम जो है इस चीज़ को अप्लाई करते हैं।